नमस्कार साथियों, मैं जितेंद्र और मेरे चैनल ATHLETE ZONE में आप सभी का स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कुछ फेक फेडरेशंस के बारे में। अभी दो दिन पहले एक नोटिस आया और उस नोटिस में मेंशन है कि ये इलीगल फेडरेशन है। जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये सारी की सारी इलीगल फेडरेशन है। ये इलीगल फेडरेशन इसलिए है क्योंकि काफ़ी सारे प्राइवेट फेडरेशंस अपने गेम ऑर्गेनाइज़ कराती है और गेम ऑर्गेनाइज़ कराने के लिए बच्चों से पैसे लेती है, उनसे एंट्री फ़ीस के पैसे लेती है। और ये फेडरेशंस बच्चों के लिए अपने जो बच्चे फेक सर्टिफिकेट लाते हैं, जो फर्जी सर्टिफिकेट लाते हैं, वो यही फेडरेशन बनवाती हैं। तो इसलिए गवर्नमेंट की तरफ से एक नोटिस आया और उसमें इन्हें इलीगल फेडरेशन की तरह घोषित कर दिया गया। तो इस वीडियो को बनाने का मेरा एक ही मकसद है कि बच्चे समझ सकें, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों के मेरे पास दिन में कम से कम भी तीन से चार सर्टिफिकेट आते हैं और वो सर्टिफिकेट इसलिए होते हैं कि भैया ये हमारा सर्टिफिकेट है, ये रियल है या फेक है। तो मैं इस वीडियो को इसीलिए बना रहा हूँ कि आप समझ सकें कि क्या चीज़ रियल है और क्या चीज़ फेक है। पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया है और उस वीडियो में बहुत अच्छे तरीके से समझाया, आप आई बटन में चेक कर सकते हैं। उस वीडियो में मैंने बहुत अच्छे तरीके से समझाया कि अगर आप फेक तरीके से खेलोगे तो आपका सर्टिफिकेट नहीं माना जाएगा, अगर आप रियल फेडरेशन की तरफ से खेलोगे तो आपको बाकायदा स्कॉलरशिप भी मिलेगी और आप नेक्स्ट लेवल पे भी जाओगे। तो कुछ फेडरेशंस जो इलीगल तरीके से चल रही हैं उनका एक नोटिस आया, आप स्क्रीन पर जो नोटिस देख रहे हैं इसमें कुछ कुछ फेडरेशन इलीगल हैं, सारी फेडरेशन ही इलीगल हैं क्योंकि ये एक लिस्ट है इलीगल फेडरेशन की। मैं आपको नाम बता देता हूँ। Indian Women Olympic Association, ये फेडरेशन फेक है और, और मेन चीज़ ये सारी की सारी फेडरेशन फेक है। बट आपको एक चीज़ मैं ध्यान से समझाता हूँ, आपने सुना होगा S G F I. S G F I दो तरीके से सुना होगा, एक होता है school games federation of India, एक होता है student games federation of India. ध्यान से समझना ये चीज़ को, दोनों चीज़ सेम है। एस जी एफ आई बोलोगे तो दोनों चीज़ सेम है, बट अलग-अलग बोलोगे school games federation of India और student games federation of India, दोनों चीज़ अलग हैं। अब आपको यहाँ पे ध्यान देना है, जो school games federation of India वाली आ, फेडरेशन है वो रियल है और जो स्टूडेंट गेम्स फेडरेशन ऑफ वाली आ, फेडरेशन है वो फेक है। अब यहाँ पे भी आपको एक लॉजिक मैं समझा देता हूँ। यहाँ पे एक चीज़ आप समझना, दोनों चीज़ सेम है। अब यहाँ से बच्चे बहुत अच्छे तरीके से पागल बन जाते हैं, बहुत अच्छे तरीके से पागल बनाया जा चुका है बच्चों को, क्योंकि मेरे पास बच्चे मैसेज करते हैं, अपना सर्टिफिकेट भेजते हैं और उस सर्टिफिकेट में यही चीज़ होती है, हमारे पास भी एस जी एफ आई है, बट वहाँ पे फ़र्क क्या है स्कूल का और स्टूडेंट का। जो स्टूडेंट वाला है वो फेक है और जो school games federation of India है, जो स्कूल लेवल पे गेम ऑर्गेनाइज कराती है, वो रियल है। तो यहाँ पे और भी कुछ गेम्स बताता हूँ मैं। Student games federation of India बता दिया आपको।
Student games and activity federation ये फेक है। Student games and sports federation of India ये फेक है, मतलब ये लिस्ट ही ये पूरी इलीगल फेडरेशन की है। अब इसके बाद में आती है मेन चीज़ जो है कि रियल फेडरेशन कौन सी है फिर, क्योंकि इसके बारे में भी तो पता होना चाहिए ना। अब मैंने आपको इलीगल तो बता दिया, अब इसके बाद में आती है जो रियल फेडरेशन है। अगर आप एथलेटिक्स खेल रहे हो तो एथलेटिक्स के अंदर जो रियल फेडरेशन है वो है athletic federation of India. Athletics मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैं खुद एथलीट हूँ, मेरा इवेंट, अ, एथलेटिक्स है, तो एथलेटिक्स के अंडर में आता है, तो मैं इसलिए आपको एथलेटिक्स, एथलेटिक्स का बता रहा हूँ। अब इसके अलावा और कोई गेम है जैसे कि जूडो हो गया, हॉकी हो गया, फुटबॉल हो गया, उनकी सारी की सारी फेडरेशन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये सारी जो फेडरेशन है अपनी अपनी गेम की चूज़ कर लेना, सेलेक्ट कर लेना कि कौन सी रियल फेडरेशन है, गवर्नमेंट फेडरेशन है। कुछ फेडरेशन के नाम आपको लेके बता देता हूँ, जैसे कि फुटबॉल की है ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन, और जिम्नास्टिक की है gymnastic federation of India, hockey की है हॉकी इंडिया, जूडो की है जूडो फेडरेशन ऑफ इंडिया, और ऐसे ही काफ़ी सारी फेडरेशंस दी हुई हैं। वॉलीबॉल के वॉलीबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया। तो ये सारी की सारी जो फेडरेशन है ये सारी की सारी रियल फेडरेशन है। इनकी तरफ से आप कोई भी कंपटीशन खेलते हो तो वो वैलिड है, अगर इसके अलावा आप कोई कंपटीशन खेलते हो वो वैलिड नहीं है। इस वीडियो को बनाने का मेरा एक ही मकसद है कि जितने भी बच्चों के पैसे बर्बाद हो रहे हैं, कोई दस हज़ार देता है, कोई पंद्रह हज़ार देता है, कोई बीस हज़ार देता है, तो बच्चों के पैसे बचें, क्योंकि ये सर्टिफिकेट कहीं चलते नहीं हैं। अगर आप आर्मी के लिए भी ट्राई करोगे तो आर्मी में ये सर्टिफिकेट नहीं चलते हैं, और आर्मी हमारी देश की एक एकमात्र ऐसी जॉब है जिसमें वो फालतू के लोगों को नहीं रखते हैं, जो लोग कुछ करने लायक होते हैं उन्हें रखते हैं। ठीक है, अगर आप स्पोर्ट्स कोटे से जा रहे हैं तो वो अच्छे प्लेयर्स को चूज़ करते हैं, वो ऐसे प्लेयर्स को चूज़ नहीं करते हैं जो, अ, क्या रेस भागेगा। ठीक है, तो इस वीडियो को बनाने का मेरा यही मकसद है कि आप समझदार बनो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक करना। अगर आपको कुछ भी पूछना है, ये है मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट, आप यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं, यहाँ पे पूछ सकते हैं। अगर आपको इसके अलावा भी पूछना है तो आप मेरे को कमेंट करो, मैं कमेंट का ज़रूर रिप्लाई करूँगा।
Do da do da do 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 do da do.